एक सवाल ऐसा है जो हर network marketer कभी ना कभी खुद पूछता है या फिर उससे लोग पूछते हैं और सवाल क्या है अगर list खतम हो जाए तो क्या करें या फिर बहुत बार लोगे पूछते हैं कि prospecting के लिए कहां कहां जा सकते हैं network marketing में या list को लगातार बढ़ाई रखना हो तो क् और अगले कुछ मिनिटों में मैं आपके साथ शेयर करूँगा एक दो तीन नहीं पांच ऐसे sources जहां से आप unlimited supply of prospects अपनी list के लिए ढूण सकते हैं हाई इस दीपक बजाज और स्वागत है आपका हमारे इस network marketing FAQ विए इस फ्री YouTube वीडियो सीरीज के एपिसोड नंबर 35 में जी हां इस एपिसोड नंबर 35 और अगले कुछ मिनिटों में हम डिसकस करेंगे कि आप अपनी list को हमेशा कैसे बढ़ा सकते हैं देखिए पहली बात आपको गौर से समझनी है यह मेरी बहुत स्ट्रॉंग रिक्मेंडेशन है list is your life line इस बात को दिल पे बैठा लिजेगा list is your life line list खतम network marketing खतम your career is over आप कभी भी अपने लिए ऐसी situation आने ही मत दीजेगा जब आप यह बोलें कि list खतम हो गई अब क्या करें नई list बनाने का और अपनी पुराने list में नए लोगों को add करने का सही समय तब नहीं है दोस्त जब आपकी list खतम हो गई सही समय तब है जब आपका business boom पे है आप रोज काम कर रहे हैं उसी समय साथ-साथ अपनी list में रोज एक, दो, तीन, चार, पांच नए नाम जोड़ते चले जाएए और अगर कोई मुझे बोलता है कि नहीं यह करना तो बहुत मुश्किल है तो वो सरा-सर जूट बोल रहा है बहराल इस वीडियो में मैं आपके साथ share करूँगा पांच ऐसे sources जहां से आप हमेशा regular basis पे अपने लिए नए prospects ढूंड सकते हैं देखिए पहला है social media, social media boom कर रहा है और social media ने पिछले कुछ सालों में इस network marketing business को करने के तरीकें को पूरी तरह बदल दिया है social media एक gold mind जैसा है, सोने की खांच जैसा है जहां पे unlimited number of prospects available हैं दो strategies हैं जो आप social media पे follow कर सकते हैं देखिए पहली बहुत simple है आप लगातार consistently कमाल का content अपने social media page पर post करते जाएए अगर आपके पास कमाल का content है और आप consistently इसे post कर रहे हैं तो फिर दो चीज़े होंगे, number one, people will start falling in love with you they start liking you, they start respecting you and they will start connecting with you और दूसरा, जब आपका content कमाल का होता है और ये लोगों की problem solve करता है तो फिर social media platforms खुझ से आपके content को अलग-अलग लोगों तक पहुंचाते हैं उन लोगों तक जिन लोगों को आप already जानते हैं नहीं थे जो आपके friend circle में भी नहीं थे मेरे अपने personal Instagram account की अगर आपसे बात करूँ मैं तो करीब पिछले महीने में हमें मिले 5.5 million views उसमें से 20% थे उन लोगों से जो अलड़ी हमें follow करते हैं लेकिन 80% व्यूज तो बोली करीब-करीब 4.5 million या पिन 40,000,000 व्यूज कहां से आए ये उन लोगों से आए जिनको मैं जानता नहीं था जो मेरे को already follow नहीं कर रहे थे लेकिन क्योंकि मैं content को consistently डालता हूँ तो अपने आप Instagram में मेरे content को वहां तक पहुंचा दिया ये आप लगातार करिए साथ साथ एक दूसरी strategy आपको social media पर अपनाने चाहिए वो क्या है यू go to social media and identify good people वो आप उनको जानते नहीं है वो आपको जानते नहीं है but you feel they are good for your business और आपको लगता है वो आपके साथ match करते है उनकी profile उनका account आपको देखकर अच्छा लगा then you can approach them and you can go to them but ये जब आप करें then you do it respectfully and without spamming so बड़ी elegant तरीके से आपको ये काम करना चाहिए और social media से business को build करना ये भी ना अपने आप में एक तरह की science है अगर आप कुछ भी करते रहेंगे तो परिणाम नहीं मिलेंगे आपको सही कामों को सही धंक से करना होगा तब परिणाम मिल सकते है I have a very amazing course called social media and online business mastery तेईस दिन में आपके साथ काम करता हूं we have a social media tracker जिससे हम आपके काम को रोज track करते हैं plus आपको daily tasks and assignments मिलते हैं और A to Z organically बिना एक रुपया खर्च किये हुए बिना एक रुपय की आड़ चलाए हुए कैसे आप अपना brand बना सकते हैं इस वीडियो के नीचे description में लिंक होगा you can enroll for that particular program और वो एक इकलाओ प्रोग्राम है इस पूरे ब्रह्मांद में जो सिरफ डारेक्ट सेलर्स के लिए निट्रूप मार्केटर्स के लिए बनाया गया है तो यू लव लव ब्रोग्राम और पचास देशों में हमारे साथ में के participants हैं दूसरा तरीका जिससे आप नए लोग ढूंड सकते हैं that is reach out to your past leads कुछ लोग ऐसे थे जिनको आपने तीन महीने पहले छे महीने पहले साल पहले अपरोच किया उस समय वह interested नहीं थे business के लिए आपकी opportunity के लिए but now they may be interested okay situation बदलती है चीजें बदलती हैं हालात बदलते हैं you can go back to those people again and now those people again will be added to your new list तीसरा काम जो आपको जरूर करना चाहिए आपके अपने इलाके में colony में महले में जो events हो रहे है social activities हो रही है उसमें आप actively participate करिये कहीं blood donation camp हो सकता है कहीं शायद लंगर लगा होगा कहीं कुछ religious event हो रहा है कहीं पर शायद 26 जंदरी 15 आगस मनाया जा रहा है कहीं कुछ sports हो रही है जो भी हो रहा हो participate actively और लोगों से interact करिये चौधा groups के active member बनी आप be an active member of the group group कहा होते हैं familygram पे होते हैं WhatsApp पे होते हैं Facebook पे होते हैं इन groups में on an average हर इनसान कम से कम 10 से 20 groups का हिस्सा होता है और मैंने इन groups में एक चीज़ देखी है क्या होता है 98% people in this groups are silent वो कुछ करते नहीं है है या नहीं है पता भी नहीं चलता है एक परशन लोग होते हैं वो कभी smiley भेज देंगे कभी high कर देंगे कभी like कर देंगे कभी comment कर देंगे 1% people are there in the group जो group को चला रहे होते हैं एक अजर लोगों का group है सिरफ 10 लोग होते हैं जो रोज पोस्ट करते हैं regularly post करते हैं you become an active member of the group and पाच्वी और लास्ट daily approach strangers this is very very powerful आप Metro में सफर करते हैं फ्लाइट में है एरपोर्ट पे बचों के स्कूल जाते हैं sports meet में जाते हैं कहीं cafeteria में बैटे हैं आप कहीं shopping कर रहे हैं वहाँ पे free आप भी वेट कर रहे हैं कोई और भी वेट कर रहे हैं every single day there are so many opportunities जहां पर आप लोगों से मिलते हैं endless possibilities हैं endless opportunities हैं just give a casual smile to people say hi hello strike a conversation हम देखते हैं कहां जाता है और अगर आप एक लिस्ट बनाना चाहते हैं respectfully इज़त के साथ अपना posture maintain करते हुए तो मेरी किताब बनी है network marketing millionaire में मैंने बहुत सारे pages service list making and prospecting को dedicate किया है करीब 100 pages में हमने sales के पूरे process को उसकिताब में डाला आप चाहें तो उसकिताब को खरीच सकते हैं यह थे वो 5 sources जहां से आप अपने लिए कभी ना खतम होने वाले list बना सकते हैं सीरीज में हमारे पास total 35 वीडियो है 35 वीडियो है हर एक वीडियो एक network marketer के लिए बहुत जरूरी है यह सोच के हमने बनाए है आपने अगर इस सीरीज के बाकी वीडियो नहीं देखे तो आज भी जरूर देखिएगा I have one dream I want to see you at the top चमकते रहें see you in the next video